आज की ये वीडियो काफ़ी अलग से प्राणी के ऊपर है। इसके नाम में तो पोलर है लेकिन ये बर्फ में नहीं रहता है, इसके नाम में पैरोट है लेकिन ये हवा में नहीं उड़ता है और इसको पानी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो क्या आपको भी जानना है कौन सा जीव कौन सा प्राणी है, तो आप इस वीडियो में पूरा अंत तक बने रहिए और इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो ये है वो अनोखे जीव जिनके बारे में मैं बात कर रहा था। इनका नाम है पोलर पैरेट। इनके नाम से मिलता जुलता इनके अंदर वैसा तो कुछ है नहीं, फिर भी इनका नाम है पोलर पैरेट। ये चिकलेट फैमिली के फिशेज है और जो नॉर्मल पैरोट fish होता है उसका आप कजन ब्रदर इनको बोल सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं इन्हीं के स्टोरी के बारे में आपको बताऊंगा, कैसे मैंने इनको लाया, कहाँ से लाया, इनका tank कैसे Setup किया और एक हफ्ते के अपडेट के साथ आपको सारा कुछ दिखाऊंगा। तो आप जल्दी से कर दो इस वीडियो को एक लाइक। और मैं अब शुरू करता हूँ इन पोलर पैरेट्स के लिए पोलर यानी बर्फ वाला जगह बनाना शुरू करता हूँ। यहाँ पर मैंने ये ग्रेवल लिया है, ये कोई बर्फ वगैरह नहीं है, ये ग्रेवल है। मार्बल के टुकड़े जब बच जाते हैं, घर में नहीं लग पाते हैं, तो बहुत सारे लोग इनको चबा चबा के इनका चूरा बना देते हैं और फिर इनको पैकेट में पैक करके सेल कर देते हैं। और मेरे जैसे कुछ बेवकूफ़ लोग इसे खरीद भी लेते हैं। मार्बल के जब टुकड़े बच जाते हैं कटिंग के समय, तो फिर उन टुकड़ों को ग्राइंड कर दिया जाता है, पीस दिया जाता है और उसके बाद ये पाउडर बन जाता है और इसको बड़े आराम से आप अपने aquarium में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको मैं इस one by one by one feet के tank के अंदर डालने वाला हूँ। ये वाइट कलर का मैंने इसलिए लिया है क्योंकि पोलर पैरेट के नाम में पोलर जो वर्ड है उससे एक और जानवर का याद आता है, वो है पोलर बियर, जो कि बर्फ में रहता है। तो मैंने सोचा क्यों ना वैसा ही Setup इन पैरोट फिशेज के लिए भी बनाया जाए। तो tank को अच्छी तरह से साफ़ करने के बाद मैंने फिर इस पथरीले चूरे को साफ़ करना शुरू किया, क्योंकि इनको जब ग्राइंड किया जाता है तो काफ़ी ज़्यादा इनका जो जो पाउडर जैसा फॉर्म रहता है उसको साफ़ करना रहता है। नहीं तो अगर आप डायरेक्ट इसको tank में डालेंगे तो tank का आपका पानी पूरा गंदा हो जाएगा, लगेगा कि दूधिया पानी हो गया पूरा। लेकिन आपको उस पानी को दूध समझ के पीना नहीं है, इसको अच्छी तरह से साफ़ करना है ताकि सारा डस्ट पानी में घुल के बह जाए और बस छोटे-छोटे कंकड़ ही, छोटे-छोटे दाने ही बचे। तो आधे घंटे तक ग्रेवल्स की अच्छी तरह से रगड़ रगड़ के सफाई करने के बाद अब मैं इस tank के अंदर पानी भरना शुरू कर रहा हूँ, क्योंकि ग्रेवल को तो मैंने लगभग चमका ही दिया है। अब इस tank के अंदर पानी भरना शुरू करते हैं, फिर उसके बाद ग्रेवल को भी इसके अंदर डालेंगे और मस्त सा क्लासिक, बिल्कुल क्लासिक लुक का डेकोरेशन करेंगे। लेकिन मुझसे एक गलती हो गया कि मैंने पानी पहले ही भर दिया, इन ग्रेवल्स को मैंने पहले नहीं डाला और जब मैंने पानी भरने के बाद ग्रेवल्स को डाला तो कुछ ऐसा सीन क्रिएट हो गया, जितना भी ग्रेवल्स के अंदर बचा खुचा जो डस्ट और जो गंदा पानी था उसने पूरे इस tank को दूध का एक कैन बना दिया और पूरा पानी वाइट रंग का हो गया है। तो गलती तो हो गया, लेकिन अब इस पानी को शांत होने में काफ़ी ज़्यादा समय लगेगा, करीब चार पाँच दिन लग जाएगा। तो इसीलिए मैंने साइफन करके जित-, जितना भी ये मिलावट वाला पानी है इसको बाहर निकाला। मैं इस tank को कुछ दिनों के लिए ऐसे ही छोड़ सकता था, लेकिन मैंने हावड़ा गलीफ स्ट्रीट से ऑलरेडी पोलर पैरोट्स को लेकर आ गया है। तो अब ज़्यादा इंतजार नहीं करते हैं और tank को जल्दी से Setup करते हैं। तो मैंने जितना भी गंदा पानी था उसको बहा कर फिर उसके बाद साफ़ पानी भरा और अब जाके आप मेरे इस tank को देखिए, ये वो पूरा क्लीन है। इसका जितना भी पानी आपको दिख रहा है पूरा क्लीन है, उसमें ज़रा भी डस्ट आपको नहीं दिखेगा। बस जो ग्रेवल्स है वो एक साइड की ओर हो गए हैं। पाइप से पानी भरते समय थोड़ा ग्रेवल हिल गया था, तो इसीलिए मैंने इसको हाथ से बड़े ही आराम से धीरे धीरे करके पूरा बराबर किया। अगर मैं फास्ट थोड़ा तेज़ी से करता तो ग्रेवल से जो भी डस्ट था वो और बाहर आ सकता था, तो इसीलिए मैंने सावधानी से अच्छी तरह से पूरा इसको पूरे सरफेस पे फैला दिया। तो अब जाके हमारा नया नवेला tank बिल्कुल रेडी हो गया है। इस tank को खरीदे मुझे काफ़ी ज़्यादा समय हो गया है। मैंने इसके अंदर फिशेज नहीं डाला था क्योंकि मैं इंतजार कर रहा था किसी और fish का, वो वो अभी तक मुझे मिला नहीं। लेकिन आप लोगों का डिमांड था कि मैं पोलर पैरेट लाऊं, तो इसीलिए मैंने आप लोगों के डिमांड के कारण पोलर पैरेट लेकर आ गया है। तो पोलर Parrots का अच्छी तरह से सेवा पानी करने के लिए मैंने इस tank के अंदर फिल्टर भी लगाया। ये हैंग ऑन बैक फिल्टर है। इस फिल्टर को मैंने इस कोने में पीछे के साइड यहाँ पर लगा दिया और अब इसने अच्छी तरह से मस्त चलना भी शुरू कर दिया है। मैं इसके अंदर बाद में मीडिया वगैरह डालूंगा, लेकिन अभी मैंने इसको जस्ट ऐसे ही स्टार्ट किया है। और Polar Parrots को छुपना काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है, तो इसीलिए मैं इनके लिए पर्सनल रूम भी बनाने वाला हूँ इन प्लास्टिक के गमलों की मदद से। और अब फिक्र मत करो, मैं इस तरह पानी में तैरते हुए घर नहीं बनाने वाला हूँ। लाइन से मैंने इन तीनों को यहाँ पे एडजस्ट किया, साथ ही ग्रेवल को भी अंदर भी डाला ताकि इन कमरों का खूबसूरती और बढ़ जाए। और आप सोच रहे होंगे मैंने तीन ही कमरा क्यों बनाया, क्योंकि मेरे पास छह Polar Parrots हैं और दो दो करके वो एक एक रूम में रह सकते हैं। इसके बाद मैंने एंटी क्लोरीन डाला ताकि पानी अच्छी तरह से क्लीन हो जाए, और साथ ही मैंने मिथिलीन ब्लू भी डाला क्योंकि मेरी Polar Parrots जो आई हैं ये काफ़ी लंबा सफ़र तय करके आई हैं, तो कहीं इन्हें छोटा मोटा अगर कुछ बीमारी हुआ होगा तो वो ठीक हो जाएगा। साथ ही ये पानी को भी पूरा क्लीन कर देता है। तो बहुत बात कर लिया Polar Parrots के बारे में, अब चलिए मैं आपको उनसे मिलवाता हूँ। आपने स्टार्टिंग में तो देख लिया होगा, लेकिन जब ये आई थी तब ये कैसी थी, तो ये आई थी तब कुछ इस तरह की थी। मुझे ये छोटे साइज़ के ही Polar Parrots मिले, लेकिन ये काफ़ी क्यूट है। इनका साइज़ अराउंड एक से डेढ़ इंच के बीच में है। मैंने छः Polar Parrots इसलिए लिया क्योंकि इनका मेल फीमेल तो अभी इतने छोटे साइज़ में कंफर्म पता नहीं चलेगा, तो इसीलिए मैंने छः पीसेस लिया है। और दुकान वाले ने भी ऐसा ही बोला था कि आप छः पीसेस ले जाओ, हो सकता है कि इसमें एक दो पेयर बन जाए। तो अभी ना जल्दी से कर लेते हैं tank के पानी के साथ एक्लिमेट। और इस tank का फिल्टर भी काफ़ी समय से चल रहा है, तो इसके अंदर का पानी भी साइकिल हो रहा होगा। तो अब इन Polar Parrots को छोड़ते हैं इनके नए स्वीट से प्यारे से घर के अंदर। तो ये गई ये सभी अपने नए घर के अंदर। वन बाय वन करके इन्होंने अपने घर को चेक करना शुरू कर दिया। उम्मीद है इनको ये इनका नया घर पसंद आएगा। मैंने बहुत सिंपल और क्लासी लुक देने का कोशिश किया है। पूरा बैकग्राउंड ब्लैक है, साथ ही बॉर्डर्स भी ब्लैक हैं। साइड का बॉर्डर ऊपर से थोड़ा हट गया है तो इसको भी सेट करना है। साथ ही मैंने ब्लैक इनको हाइडिंग स्पेस दिया है और बॉटम के लिए मैंने व्हाइट ग्रेवल इस्तेमाल किया है, जो कि इनके नाम से थोड़ा मिलता जुलता है। नज़दीक से ये Polar Parrots कुछ ऐसे दिखते हैं। साथ ही इनका जो बॉडी का कलर है वो भी इस पूरे Setup से हल्का फुल्का मैच खाता हुआ है। और क्या आप इस Setup के अंदर कुछ चेंज देखना चाहते हैं, कुछ इंप्रूवमेंट देखना चाहते हैं, जैसे कि मैं इसके अंदर कुछ प्लांट्स ऐड कर दूं या फिर कुछ और, आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अभी फ़िलहाल इनके बॉडी का कलर उतना अच्छा नहीं आया है क्योंकि ये काफ़ी लंबा सफ़र तय करके आई हैं, जिसके कारण इनका कलर थोड़ा फेड हो गया है। ये यहाँ पर मेरे साथ कुछ दिन रहेंगे इस tank के अंदर, तो इनका कलर वापस से इन्हेंस हो जाएगा और देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगेगी। तो आप वेट कीजिए, मैं एक हफ्ते के बाद का आपको अपडेट दिखाता हूँ। ये रहा इनके एक हफ्ते बाद का अपडेट। अब जाके ये Polar Parrots काफ़ी अच्छी तरह से मेरे घर पे एडजस्ट हो गई हैं। यहाँ पर आप देखिए, जब भी मुझे देखती हैं इनको लगता है कि इनको खाना मिलने वाला है, इसीलिए tank के ऊपर आ जाती हैं और मेरे इस तरह उंगली के इशारे पे इधर उधर घूमती हैं। ऊपर में tank के ऊपर पानी का आपको थोड़ा दाग दिखेगा क्योंकि गर्मी का मौसम है और इस समय पानी काफ़ी जल्दी जल्दी कम होता है, सूखता है tank के अंदर का, जिसके कारण वैसा दागी हो गया है। और यहाँ पर आप जो पीछे तीनों घर देख रहे हैं, इन तीनों घरों को भी काफ़ी अच्छी तरह से इस्तेमाल करती हैं। तीनों में <laughs> मैंने देखा है कि तीनों में ये फिशेस जाती हैं। और ऊपर मैंने यहाँ पर नेट इसलिए रखा है क्योंकि मुझे डर लगता है कि ये कहीं जंप ना कर जाए। फिल्टर भी आप देखिए काफ़ी अच्छी तरह से चल रहा है। तो अब इस जाली को फिर से ऊपर रख देते हैं। मैं इस जाली को इसलिए लगाता हूँ क्योंकि जब भी मैं tank के पास आता हूँ तो ये सभी Polar Parrots ऊपर की ओर आ जाती हैं और एक किनारे पे मेरा इंतज़ार करती हैं। मैं इसी जगह पे इनको फीड करता हूँ, तो दोबारा से आपको फीड करके भी दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखिए किस तरह ये फीड खाती हैं, पूरा उछल उछल कर आप देखिए कितने अच्छे तरह से ये खाना खा रही हैं। तो इसीलिए मुझे डर लगता है खाना खाते खाते ये कहीं जंप ना कर जाए, तो सेफ्टी के लिए मैंने ऊपर जाली रखा है। उम्मीद है आपको ये मेरा Polar Parrots का Setup पसंद आया होगा और मेरे Polar Parrot fishes भी आपको पसंद आई होंगी। तो आप कर दो इस वीडियो को जल्दी से एक लाइक और कमेंट करके बताना कि इनका Setup आपको पसंद आया कि नहीं। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। Okay bye.